नमस्कार दराइवी इंडियान नीट में एक बाद फिर आपका स्वागत है मैं आपके साथ रभी शर्मा सब्सक्राइब करना ना भूलें जिस्ते की हमारी सारी खबरें आपको लगातार मिलती रहें चलिए गुप करते हैं आज की ताज़ग करते हैं लॉगडाउन के चलते दतिया जिले में जन सेवा मानव सेवा समथी द्वारा उन गरीबों को खाना खिलाए जा रहा है जो दूर राज से दतिया छेत्र मैं डले हुई हैं वहीं उन लोगों को भी खाना दिया जा रहा है जो लोग मजदूरी करके अपना जीवन यापन करते ऐसा बताया जा रहा है कि यह समिती जिस दिन से लॉकडाउन लगा हुआ है तभी से ऐसे पूंके लोगों को डूड डूड कर जगए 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 जाकर खाना बित्रन कर रही है आज यह खाना बित्रन भारती जन्ता पार्टी के युवा नेता बिबेक मिस्रा की उपस्तिती में बित्रत किया गया है भोजन का बित्रन रोज की तरह समिती द्वारा गिर्राज फरनीचर वाली गली में खाने के पैकेट बना बना कर खाने का बित्रन किया गया है यह बताया जा रहा है कि युवा मोर्चा के बरिष नेता बिबेक मिस्रा जी की उपस्तिती में यह खाना बित्रन किया गया है लोगों को इस दोरान लोग डाउन के बम सोसल डिस्टेंसिंग का भी पालन कराया गया है और लोगों को खाने का बित्रन किया गया है आज इन लोगों को खाने का बित्रण जिस तरीके से किया गया है वह एक सराइनी एकार है थेलों में पनीर की सबजी के साथ पूडियां और अनत तरह के खाने का बित्रण किया गया है देखिए किस तरह से खाने का बित्रण लोगों में किया जा रहा है या एक सराइनी एकार है जो की दत्या जिले में किया जा रहा है या दत्या जिला मा पीतांबरा की नबली है यहां पर एक से एक लोग धर्न के नाम पर आगे बढ़ चड़कर हिस्सा लेते हैं आईए अब हम जानते हैं युवा नेता बिवेग मिश्राजी से जिन्होंने इस समिती के द्वारा जो खाना बित्रन किया जा रहा है उस विशाय में क्या कहा है इस महामारी के दौर में हमारे ददिया में कोई भी भूका ना सोए इसकी चिंता डौक्टर नरुत्तम मिश्रा जी मेरे पूचे और यहां की जितनी भी चंता है वह चाहती है कि कोई भी भूका ना सोए चितने भी यहां पर समास से भी लोग हैं कारिकरता गण हैं सब भी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कोई भी भूका ना सोए एसी कोई दिक्कत ना आये जिसकी आवश्चकता हो पूर्ती करें और व्यक्ती तो व्यक्ती छोड़िये हमारे यहां पर तो गायों की भी चिंता की जा रही है पश्यों की भी चिंता की जा रही है ऐसा हमारा दिक्तिया है माई की करपा है ऐसा ही हमारा पूरा प्रदेश हो ऐ जहां एक और पुलिस द्वारा सक्ति से लॉकडाउन का पालन कराय जा रहा है वहीं कुछ ऐसे आसमाजिक तत्व हैं जो कि इस लॉकडाउन का पालन नहीं कर रहे हैं इस दौरान पुलिस ने करीब नौ लोगों को जुआ खेलते हुए पकड़ा है जो जुआ खेल रहे थे वहीं पुलिस द्वारा लॉकडाउन का पालन ना करने पर सैकड़ों लोगों को सड़क पर खड़ा कर उठक बैठक लगवाई और उनको सक्ति से लॉकडाउन का पालन करने की सलाय दी इस दौरान लो टो ने जगा है अझा ज जडब ठोrat